Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे Maths के इंपॉर्टेंट प्रश्नों की जो एग्जाम में पूछे जाते हैं। दोस्तों जो क्वेश्चन आज की वीडियो में बताऊंगा सभी क्वेश्चन पूछे गए हैं एग्जाम में, तो आप इस वीडियो को अंत तक देखते रहिए। दोस्तों मैं आपको बता दूं Maths के वीडियो पार्ट वाइज बना रहा हूं। यदि आपने कोई भी पार्ट नहीं देखा है तो चैनल की प्लेलिस्ट में आपको Maths गणित पार्ट के नाम से अलग से प्लेलिस्ट मिल जाएगी, उसमें आपको सभी वीडियो पार्ट वाइज मिल जाएंगे। जो भी पार्ट नहीं देखा है वहाँ से देख लेना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा पूर्ण वर्ग का इकाई अंक नहीं हो सकता है? क्लियर है, कौन सा नहीं हो सकता है? तो देखिए सबसे पहले क्या है, सॉल्यूशन कर लेंगे। जैसे एक का स्क्वायर करेंगे आपको कितना मिलेगा, एक मिलेगा। दो का स्क्वायर करेंगे कितना मिलेगा, चार मिलेगा। तीन का स्क्वायर करेंगे कितना मिलेगा, नौ। चार का स्क्वायर करेंगे कितना मिलेगा, सोलह। और पाँच का स्क्वायर करेंगे कितना मिलेगा, पच्चीस मिलेगा। क्लियर है। फिर छः का स्क्वायर करेंगे छत्तीस मिलेगा। सात का स्क्वायर करेंगे उनचास मिलेगा। आठ का स्क्वायर करेंगे इक्यावन, नाइन का स्क्वायर करेंगे, आठ का स्क्वायर दोस्तों चौंसठ होता है, यहाँ पर चौंसठ होगा। नाइन का स्क्वायर इक्यावन और टेन का स्क्वायर आपका कितना मिल जाएगा दोस्तों, वन हंड्रेड। क्लियर है। अब आप इसमें देखेंगे, क्या देखेंगे, इस ऑप्शन में से, इस ऑप्शन में से चेक करेंगे कि इसमें आपकी कौन सी संख्या इकाई अंक में नहीं दी हुई है। क्लियर है। देखिए चार आपका इकाई अंक में दे रखा है, दे रखा है। क्लियर है, तो ये हमारा आंसर नहीं है, क्योंकि क्वेश्चन में क्या पूछा है, कौन सा पूर्ण वर्ग का इकाई अंक नहीं हो सकता है, कौन सा नहीं होता है। चार दे रखा है, ये तो इकाई अंक होता है। क्लियर है। छः दे रखा है, छः भी दे रखा है, ये भी इकाई अंक में होता है। आठ देखो, आठ होता है किसी में, आठ आप चेक करेंगे किसी में भी इकाई अंक में नहीं दे रखा है। यहाँ पाँच है इकाई अंक में, यहाँ छः है, यहाँ भी नहीं है, यहाँ भी इकाई अंक में आठ नहीं है, तो आठ हमारा आंसर हो सकता है। क्लियर है। नौ चेक करेंगे, क्या नौ किसी में है? नौ देखिए तीन के में दे रखा है, तो ये भी हमारा आंसर नहीं होगा। तो आठ नहीं दे रखा है, यही क्या हो जाएगा, हमारा इकाई अंक हो जाएगा। ठीक है, मतलब यह है कि हमारा आठ किसी भी संख्या के वर्ग में इकाई अंक नहीं आता है। अब देखिए अकेला आठ ऐसा नहीं है जो इकाई अंक में नहीं आता है। देखिए दो, तीन, सात और आठ, ये चार अंक ऐसे हैं जो किसी भी पूर्ण वर्ग में इकाई अंक में नहीं आते हैं। क्लियर है। देखिए दो को चेक करेंगे, दो भी आपको इकाई अंक में नहीं मिलेगा। तीन को चेक करेंगे, तीन भी आपको किसी भी संख्या के वर्ग में इकाई अंक नहीं मिलेगा। सात को चेक करेंगे, सात भी नहीं मिलेगा। आठ को चेक करेंगे तो आठ भी नहीं मिलेगा। क्लियर है। अब यहाँ पर आठ की जगह दो दिया जाता तो दो आंसर हो जाता, सात दिया जाता सात आंसर हो जाता, तीन दिया जाता तो तीन भी आंसर हो जाता, क्योंकि ये चार संख्याएं ऐसी हैं जो किसी भी संख्या में इकाई अंक नहीं आती हैं। किसी भी संख्या का वर्ग कर लो, दस तक चेक करके देख लिया, इसका मतलब आगे भी वर्ग करेंगे तो यही संख्या इकाई अंक में आएंगी। ठीक है, जो दे रखी हैं दो, तीन, सात, आठ, ये किसी भी संख्या के वर्ग में इकाई अंक में नहीं आती हैं। क्लियर दोस्तों, बात समझ में आ गई। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन।
अगला क्वेश्चन है आपका, तीन संख्याएं पाँच अनुपात सात अनुपात बारह के अनुपात में हैं, यदि उनमें से पहली तथा तीसरी संख्याओं का योग, कौन सी संख्या पहली और तीसरी संख्या का योग दूसरी संख्या से पचास अधिक हो तो तीनों संख्याओं का योग कितना होगा। देखिए यहाँ पर सबसे पहले ले लूँ मैं पहली संख्या, ये हो जाएगी दोस्तों आपकी दूसरी और ये हो जाएगी आपकी तीसरी संख्या। क्लियर है, पहली संख्या का अनुपात पाँच, दूसरी का सात, तीसरी का बारह। क्लियर है दोस्तों, ये आपको रेशियो दिया गया है। अब क्वेश्चन में क्या कह रहा है, क्या पहली तथा तीसरी संख्या का योग, पहली संख्या और तीसरी संख्या का योग दूसरी संख्या से पचास अधिक है। तो पहली संख्या और हम तीसरी संख्या का योग करके देखें, पाँच और सात कितना होता है दोस्तों, सत्रह होता है। क्लियर है, यहाँ तक तो कोई डाउट नहीं होगा। अब देखिए फिर क्या कह रहा है, क्या दूसरी संख्या से पचास अधिक है। दूसरी संख्या कितनी है दोस्तों, सात। ठीक है, अब देखिए दूसरी संख्या है सात और पहली संख्या और तीसरी संख्या का योग हमने किया तो कितना निकल के आया दोस्तों, सत्रह। ठीक है, अनुपात में यहाँ पर देखेंगे आप कितना अधिक है, अनुपात में चेक करेंगे तो दूसरी संख्या से कितना अधिक है, पहली और तीसरी संख्या का योग दस अधिक है। क्लियर है, ये सात है, दोनों का योग किया सत्रह, तो दूसरी संख्या से कितना अधिक है, दस अधिक है। लेकिन यहाँ पर कितना अधिक दे रखा है, यहाँ पर दे रखा है पचास अधिक, तो ये दस दोस्तों आपका पचास के बराबर हो जाएगा, हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा, ये दस आपका पचास के बराबर हो जाएगा। ठीक है, इस दस से इस पचास को काट देंगे, कितनी बारी जाएगा, पांच बारी जाएगा। ठीक है, अब आपसे क्या पूछा गया है, तीनों संख्याओं का योग कितना होगा। तीनों को आप अनुपातों का योग कर लीजिए, बारह सत्रह उन्नीस, उन्नीस को पाँच को जोड़ेंगे कितना हो जाएगा, चौबीस हो जाएगा। ठीक है, इस पाँच का मल्टीप्लाई कर दो आप चौबीस से, बस आपका तीनों का योग पता चल जाएगा। पाँच चौके बीस का जीरो, कैरी का दो, पाँच दूनी दस, दस और कैरी का दो कितना आ जाएगा, बारह। तो यही क्या हो जाएगा दोस्तों, आपका सही आंसर हो जाएगा। क्लियर है, उम्मीद करता हूं क्वेश्चन आप सभी को अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, बी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, क्लियर हुआ। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपका, अनिल किसी कार्य के दो बटे तीन भाग को अठारह दिनों में पूरा कर सकता है। सुनील की क्षमता अनिल से दोगुनी है, सुनील उस कार्य को कितने दिनों में पूरा करेगा। ठीक है दोस्तों, देखिए कोई भी काम है, कोई भी काम है उसका दो बट्टे दो बट्टे तीन भाग, क्लियर है, कितने दिन में पूरा करता है, अठारह दिनों में पूरा करता है। क्लियर है, कौन करता है, अनिल करता है। ठीक है दोस्तों, तो इसे हम सॉल्व कर लेते हैं पहले। क्लियर है, अब दो बट्टा तीन भाग कितने में करता है, अठारह दिनों में करता है। क्लियर है, तो एक काम है, इसे कितने दिनों में पूरा करेगा, अठारह। क्लियर है, अब ये इस तरफ चला जाएगा तो मल्टीप्लाई में तो तीन ऊपर दो नीचे, दो से काट दो नौ बारी, नौ तिहाई कितना हो जाएगा, सत्ताईस हो जाएगा। तो आपका जो अनिल है वो कितने दिनों में करता है काम को, सत्ताईस दिनों में करता है। क्लियर हो दोस्तों बात यहाँ तक। अब क्या कह रहा है, सुनील की क्षमता अनिल से दोगुनी है, सुनील उस कार्य को कितने दिनों में करेगा? ठीक है, अनिल इस कार्य को कितने दिन में कर रहा है? सत्ताईस दिनों में कर रहा है अनिल। सुनील की कार्य क्षमता अनिल से दुगनी है, मतलब इसका आधे दिन में कर लेगा। क्लियर है, तो आधे में क्या करेंगे, दो से डिवाइड कर देंगे आधे दिन के लिए, तो सत्ताईस बट्टे दो आपका सही आंसर हो जाएगा। किस ऑप्शन में दे रखा है? बी ऑप्शन में। यही क्या हो जाएगा दोस्तों, आपका सही आंसर हो जाएगा। क्लियर है, उम्मीद करता हूं क्वेश्चन आप सभी को अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। नहीं समझ में आया है तो फिर से समझ लीजिए। अनिल किसी कार्य के दो बट्टे तीन भाग को कितने, दो बट्टे तीन भाग को अठारह दिनों में पूरा करता है। क्लियर दोस्तों, यहाँ तो कोई डाउट नहीं होगा। अब कोई भी काम होगा, एक काम होगा पूरा। क्लियर है, एक काम को कितने दिनों में कर रहा है, वो अठारह दिनों में कर रहा है। इसको ये इधर बराबर में दे रखा है, ये उस तरफ चला जाएगा तो मल्टीप्लाई में आ जाएगा, तो तीन ऊपर दो नीचे, दो से काटा नौ बार, नौ तिरक का सत्ताईस। अनिल कार्य करता है, एक कार्य को अनिल सत्ताईस दिनों में करता है और सुनील की कार्य क्षमता उससे दोगुनी है, तो इसका मतलब आधे दिन में कर लेगा सुनील। ये सत्ताईस दिन में कर रहा है तो इसके आधे दिन में कर लेगा सुनील, तो दो से डिवाइड कर देंगे आधे के लिए, तो दो से डिवाइड कर दिया, सत्ताईस बट्टे दो आपका आंसर आ गया। क्लियर हुई दोस्तों बात। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपका, साधारण ब्याज पर उधार दी गई एक राशि दो वर्षों बाद सात सौ बीस रुपये और फिर पाँच वर्षों बाद एक हज़ार बीस रुपये हो जाती है, मूलधन ज्ञात करें। देखिए कोई राशि है दो वर्ष में कितनी होती है, ये हो जाती है दोस्तों सात सौ बीस दो वर्ष बाद। ठीक है, फिर क्या कह रहा है कि पाँच वर्षों बाद, इसमें दोस्तों आपको सिर्फ एक बात याद रखनी है, क्या यहाँ पर कभी-कभी दिया जाता है पाँच वर्षों में और कभी-कभी दिया जाता है पाँच वर्षों बाद। क्लियर है, यदि वर्षों में दिया जाएगा तो आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ से आप जब आएंगे, देखिए यहाँ पर दिया गया है पाँच वर्षों बाद, पहले तो दो वर्ष बाद इतनी हो गई, जब इतनी हो गई दो वर्ष बाद तो फिर पाँच वर्ष बाद और कितनी हो जाएगी, तो इससे भी पाँच वर्ष बाद। क्लियर हुई दोस्तों बात, मतलब इससे भी पाँच वर्ष बाद टोटल कितने हो जाएंगे, सात वर्ष। दो वर्ष ये और पाँच वर्ष ये, टोटल सात वर्ष बाद कितनी होगी दोस्तों, एक हजार बीस। ठीक है, बात समझ में आई। अगर दिया जाता पाँच वर्षों में तो दो वर्ष ये और यहाँ के लिए फिर कितने आते दोस्तों, तीन और आते तो पाँच वर्ष होते। क्लियर, ठीक है, समझ में आई दोस्तों बात। अब देखिए यहाँ से यहाँ के लिए कितने का अंतर है, पाँच वर्ष का ही तो अंतर है, क्योंकि पाँच वर्ष बाद हुई है एक हज़ार बीस। ठीक है, पहले कितनी थी सात सौ बीस, पाँच वर्षों में दोस्तों कितनी होगी एक हज़ार बीस। क्लियर है, तो पाँच वर्षों में ये कितनी बढ़ गई, पाँच वर्षों में ये कितनी बढ़ गई दोस्तों, इसमें से इसको माइनस कर लेंगे, कितनी बढ़ गई दोस्तों, ये बढ़ गई तीन सौ। पाँच वर्षों में जब ये तीन सौ बढ़ जाएगी तो एक वर्ष का कितना हो जाएगा, पाँच से इसमें भाग दे दीजिए, कितना हो जाएगा साठ। क्लियर है, एक वर्ष में कितनी बढ़ेगी साठ, तो दो वर्ष में कितनी बढ़ेगी दोस्तों, एक सौ बीस बढ़ेगी। क्लियर है, यहाँ पर क्या दे रखा था, दो वर्षों के बाद सात सौ बीस रुपये हो गई। क्लियर है, दो वर्षों के बाद कितनी होगी, सात सौ बीस। अब दो वर्षों का ब्याज आपका कितना है, एक सौ बीस है। अब ये हमारा ब्याज है एक सौ बीस, तो सात सौ बीस में से हम ब्याज माइनस कर देंगे तो हमारे पास आपका क्या बचेगा, मूलधन बचेगा। तो सात सौ बीस में से आप माइनस कर दीजिए ब्याज को, मतलब एक सौ बीस को, जो निकल के आएगा वो आपका मूलधन होगा। तो सात सौ बीस में से एक सौ बीस गया, कितना बचेगा, छः सौ। छः सौ क्या हो जाएगा दोस्तों आपका मूलधन। ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा। क्लियर दोस्तों, क्योंकि क्या कह रहा था, दो वर्षों में कितनी होगी, सात सौ बीस। दो वर्षों में सात सौ बीस हो गई, तो इसमें हमारा क्या है, मूलधन और ब्याज दोनों शामिल है। यदि हम मिश्रित धन में से क्या करेंगे, ब्याज निकाल देंगे तो मूलधन बचेगा। दो वर्षों के ब्याज हमने निकाल दिया, जो दो वर्षों में बढ़ा था वो हमने निकाल दिया एक सौ बीस रुपये, तो हमारा मूलधन बचा कितना, छः सौ रुपये। क्लियर होगी दोस्तों बात। उम्मीद करता हूँ क्वेश्चन आप सभी को अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपका, साधारण ब्याज पर पंद्रह परसेंट वार्षिक दर से प्रतिमाह बारह सौ रुपये कमाने के लिए धीरज को कितनी रकम की आवश्यकता होगी। क्लियर दोस्तों, देखिए प्रतिमाह यहाँ पर दे रखा है पंद्रह परसेंट वार्षिक, वार्षिक का मतलब एक वर्ष। क्लियर है। यहाँ पर दे रखा है प्रतिमाह, प्रतिमाह का मतलब है एक महीने का बारह सौ। क्लियर है। जब वो एक महीने का दोस्तों बारह सौ कमाता है तो एक वर्ष में कितना कमाएगा, बारह से मल्टीप्लाई कर दो, क्योंकि एक वर्ष में बारह महीने होते हैं। बारह से मल्टीप्लाई कर दिया, ये कितना हो जाएगा, चौदह हजार चार सौ हो जाएगा। क्लियर है। अब ये एक साल का हो गया ना चौदह हजार चार सौ, और एक साल का हमारा रेट क्या है पंद्रह परसेंट का, तो पंद्रह परसेंट बराबर कितना हो जाएगा, चौदह हजार चार सौ हो जाएगा। क्लियर, यहाँ तक कोई डाउट नहीं होना चाहिए। अब क्या कह रहा है, क्या धीरज को कितनी रकम की आवश्यकता होगी, कोई भी रकम की आवश्यकता होगी अपने आप में कितनी होगी, हंड्रेड परसेंट होगी। क्लियर है। अब देखिए पंद्रह परसेंट बराबर चौदह हजार चार सौ, तो हंड्रेड परसेंट बराबर कितना होगा, इस चौदह हजार चार सौ में क्या करेंगे, ये बटे में आ जाएगा, इधर इक्वल में है, इधर कहाँ पर आ जाएगा दोस्तों, ये बटे में आ जाएगा, और परसेंट के लिए क्या करेंगे, सौ से गुना कर देंगे। क्लियर दोस्तों, बात आगे समझ में। पंद्रह से अब आप इसे कटा दीजिए, देखिए पंद्रह निम्मा एक सौ पैंतीस होता है, एक सौ चौवालीस में से एक सौ पैंतीस कट गया, कितना बचा नौ, नौ में एक ये जीरो जुड़ जाएगा, कितना हो जाएगा नब्बे, तो पंद्रह छिक्के नब्बे, एक और जीरो बचा तो मतलब यहाँ पर जीरो आ गया। अब नौ सौ साठ का मल्टीप्लाई कितने से कर देंगे, हंड्रेड से कर देंगे तो कितना आ जाएगा नाइन सिक्स जीरो और ये दोनों जीरो। क्लियर है, तो कितना हो जाएगा नौ हज़ार छः सौ, यही हो जाएगा दोस्तों आपका हंड्रेड परसेंट का मान। क्लियर है, नौ हज़ार छः सौ किस ऑप्शन में है, डी ऑप्शन में दे रखा है, तो यही क्या हो जाएगा आपका सही आंसर हो जाएगा। उम्मीद करता हूं क्वेश्चन में किसी को कोई डाउट नहीं होना चाहिए, अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। अब देखते हैं दोस्तों अगला क्वेश्चन।
अगला क्वेश्चन है आपका, 15% अल्कोहल वाले 20 लीटर मिश्रण में कितना पानी मिलाना चाहिए जिससे कि मिश्रण में अल्कोहल की मात्रा 12% हो जाए। ठीक है, देखिए एक मिश्रण है, मिश्रण में क्या दिया गया है दोस्तों, आपको अल्कोहल दिया गया है, क्लियर है, अल्कोहल। दूसरा क्या दिया गया है, पानी। ठीक है, दोनों चीज़ दी गई हैं। अल्कोहल की मात्रा कितनी है, 15% है। देखिए एक चीज़ मैं आपको बताऊं, कोई भी मिश्रण होगा उसमें मात्रा क्या होगी दोस्तों, किसी भी मिश्रण में 100% होगी, क्लियर है, 100% होगी। 100% में से क्या है, 15% अल्कोहल है, तो पानी कितना होगा दोस्तों, 85% होगा। क्लियर हो दोस्तों बात। आपका कोई भी मिश्रण है अपने आप में 100% होगा और 100% में से जब 15% अल्कोहल है तो 85% पानी होगा। क्लियर है। अब क्या कह रहा है इसमें कि कितना पानी मिलाना चाहिए जिससे कि मिश्रण में अल्कोहल की मात्रा कितनी रह जाए, 12%। अल्कोहल की मात्रा कितनी रह जाए, 12। जब अल्कोहल की 12 रह जाएगी 100 में से तो पानी की कितनी हो जाएगी, 88 हो जाएगी। क्लियर है। अब जो पूछा जाए वो काम में नहीं लेना है। कह-, कहने का मतलब है एक तो मिलाने वाला क्वेश्चन होता है, एक घटाने वाला। इसमें कितना पानी मिलाना चाहिए या फिर घटाना चाहिए या फिर कितना और डाला जाए या फिर कितना और घटाया जाए, उसे काम में नहीं लेना है। क्या कह रहा है, कितना पानी मिलाया जाए, जो मिलाया जाए जो घटाया जाए उसे काम में नहीं लेना जाए। आंसर देगी ये वाली वैल्यू। ठीक है, टोटल मिश्रण कितना था आपके पास, 20 था, आंसर देगी ये वाली वैल्यू। इंटू 15 ऊपर है 15 लिख दो, नीचे क्या है आपका 12, 12 लिख दो। क्लियर है। 2 से काट दो इसे 6 बार जाएगा, 2 से काट दो 10 बार जाएगा, 10 का 15 से मल्टीप्लाई कर दो कितना हो जाएगा, 150 बटे में कितना है 6। अब इसे कटा दो, 6 से कितनी बारी कटेगा, 6 दूनी के 12 कट गया, 3 बचा 30, 6 पच्चीस 30, कितना हो गया 25। अब देखिए पहले कितना मिश्रण था टोटल आपके पास 20 था, बाद में कितना हो गया 25, कितना बढ़ गया, देखिए पहले 20 था, बाद में कितना हो गया मिश्रण 25, कितना बढ़ गया 5 लीटर बढ़ गया। तो यही तो पूछा गया था आपसे, कितना पानी मिलाना चाहिए, 5 लीटर पानी मिलाना चाहिए। यही क्या हो जाएगा दोस्तों आपका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, इस क्वेश्चन में करते क्या है, जो मिलाया जाए या फिर घटाया जाए उसे काम में नहीं लेना है, दूसरी वैल्यू आपका आंसर देती है। क्लियर है। उम्मीद करता हूं क्वेश्चन आपको अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। दोस्तों यदि वीडियो पसंद आया तो लाइक करें और दोस्तों में भी शेयर करें। यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर दीजिए और बेल आइकन का बटन भी दबा दीजिए दोस्तों। धन्यवाद।